next question question says a body constraint to move in y direction is subjected to a force given by f is equal to minus 2y cap plus 15 j cap plus 6 j cap newton what is the work done by this force in moving a body through a distance of 10 meter along y axis so हमें y axis के along this body ko 10 meter move करना है कितना अपना work done होएगा तो पहले तो force को लिख लेते हैं तो force जो हमें गिवन है that is minus 2y cap plus 15 j cap plus 6k cap यह अपना force है हमें बताना है कि इसको अगर हम move कर रहे हैं so let's say r vector जिसमें move कर रहे हैं y axis के along 10 meters so इसको हम लिख सकते हैं 10 and j cap तो यह अपना r vector हो गया हमें बताना force क्या होगा और सॉरी हमें बताना work done क्या होगा जैसे कि हमें पता है work done is given as f dot r work done इन दोनों वेक्टर का dot product होगा so जब हम इन दोनों का dot product करेंगे यह अपने को पता है जब भी हम dot product करते हैं तो आई आई जे जे के multiply होते हैं बाकि आई जे जे के वो सब 0 हो आते हैं विकार इनके बीच में इंगल 90 डिगरी का होगा in that case हमको सिर्फ जे अब इस वेक्टर में सिर्फ जे component है जे और जे को multiply करना है तो इट विल बी 150 यह अपने इसकी वैल्यों आ जाएगी 150 जूल सो बेस आन दिस हम कह सकते हैं कि option नमबर भी 150 जूल विट भी दा राइट आंसर